ये कहानी एक ऐसे बार की है जिसके अंदर अगर तुम चले गए तो बाहर आने पर तुम्हें गोली मार दी जाएगी, लेकिन अगर तुम बार के अंदर भी रहे तो माफ करना भाई साहब, तुम वहां भी सेफ नहीं हो। यानी इसका मतलब आगे कुआं तो पीछे खाई। कहानी की शुरुआत में हमें एक बार को दिखाया जाता है जिसमें सरजू नाम का एक आदमी आता है। जिस समय सरजू बार के अंदर आता है, ठीक उसी समय एक आदमी बार से बाहर निकलता है और जैसे ही वो आदमी बाहर जाता है उसे कोई गोली मार देता है और उसकी मौत हो जाती है। ये देखकर आसपास के सभी लोग वहां से भाग जाते हैं। किसी को नहीं पता कि गोली कहां से चली है और किसने चलाई। सड़कें पूरी तरह से सुनसान हो जाती है। अंदर बहुत सारे लोग होते और उन्हें नहीं पता कि अब उन्हें क्या करना चाहिए। उसी वक्त एक आदमी जिसका नाम सेतुर है, वो पुलिस को कॉल करने की कोशिश करता है, लेकिन उसके फोन में नेटवर्क नहीं होता। अब बार के अंदर से एक आदमी मरे हुए आदमी को देखने के लिए बाहर जाता है, लेकिन अचानक उसे भी कोई गोली मार देता है, जिससे बाहर के अंदर खड़ी सभी लोग पूरी तरह से डर जाते हैं। सभी इस बात से हैरान होते हैं कि किसी के फोन में नेटवर्क नहीं होता। बार के अंदर एक लड़की होती है जिसका नाम अलीना है। वह कहती है कि हमें टीवी पर न्यूज़ देखनी चाहिए। जब यह लोग टीवी पर न्यूज़ देखते हैं तो इस हादसे के बारे में टीवी पर कोई खबर नहीं होती और जैसे ही इन लोगों की नज़र बाहर जाती है तो वहां से दोनों लाशें गायब हो जाती है और साथ ही उनका खून भी वहां से साफ कर दिया जाता है। इन सभी को कुछ समझ नहीं आता कि यहाँ पर क्या हो रहा है। तभी सेतुर कहता है कि मुझे लगता है कोई चाहता है कि हम में से कोई भी यहाँ से बाहर ना निकले। फिर सरजू कहता है कि हो सकता है हम में से कोई एक किलर हो या हो सकता है हम में से कोई आतंकवादी हो जिसके पास कोई भयानक विस्फोटक सामान हो और पुलिस उसे पकड़कर मारना चाहती हो। यह सुनकर एक आदमी जिसका नाम नाचो है वो अपने पैर से बैग को छुपा देता है, पर सरजू उसे ऐसा करते हुए देख लेता है और इसके बारे में सबको बताता है। नाचो का बैग ले लिया जाता है और जब उसके बैग को खोला जाता है तो उसमें से कपड़े और एक हार्ड डिस्क निकलती है। तभी नाचो कहता है कि इसमें ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है, इससे किसी को भी नुकसान हो। वह कहता है कि मैं एक एड कंपनी में काम करता हूं और इस हार्ड डिस्क में मेरे काम की फाइल्स है, लेकिन कोई भी उसकी बात पर विश्वास नहीं करता। एलेना उसकी हार्ड डिस्क को नष्ट कर देती है, पर हार्ड डिस्क के अंदर कुछ नहीं होता। नाचो को इस बात से बहुत दुख होता है। तभी नाचो देखता है कि सामने काउंटर पर एक ब्रीफ केस रखा हुआ है। वह सबसे पूछता है कि ब्रीफ केस किसका है। तभी सरजू दावा करता है कि ब्रीफ केस उसका है और इससे पहले कि सरजू ब्रीफ केस उठा था, इस बार की ऑनर अम्परो ब्रीफ केस उठा लेती है। सरजू अम्परो को भी ब्रीफ केस खोलने से मना करता है, लेकिन तभी एक आदमी जिसका नाम इसराइल है वह उस ब्रीफ केस को खोल देता है और ब्रीफ केस के अंदर औरतों की कुछ कपड़े निकालते हैं। इससे पहले कि कोई कुछ समझ पाता।
उसी वक्त बाथरूम से एक अजीब सी आवाज़ आती है। जब यह लोग वॉशरूम का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते हैं तो दरवाज़ा अंदर से बंद होता है। यही लोग किसी ना किसी तरह से दरवाजे को खोलकर बाथरूम के अंदर जाते हैं और देखते हैं कि वहां पर एक मोटा सा आदमी लेटा हुआ है जो कि बेहोश है। दरअसल इस कहानी की शुरुआत में यह आदमी खांसते खांसते ते वॉशरूम के अंदर आया था और तब से यह यहीं पर बेहोश पड़ा है। इस आदमी के पास एक इंजेक्शन भी बड़ा होता है। एलिना उस इंजेक्शन को उठा लेती है और तभी इन लोगों को बाहर से गाड़ियों की आवाज़ आती है। जैसे ही लोग बाहर के गेट के पास जाते हैं तो यह देखते हैं कि वहां बहुत सारे आर्मी ऑफिसर आते हैं जिनके चेहरे पूरी तरह से ढके हुए होते हैं। आर्मी ऑफिसर बहुत सारे टायर्स का ढेर जमा करते हैं और उन टायर्स को जलाकर वहां से चले जाते हैं। हालांकि सभी को लग रहा था कि हमारी मदद करने आए हैं, लेकिन वह इनकी मदद नहीं करते। उसके ठीक बाद टीवी पर न्यूज़ दिखाई जाती है कि सिटी के एक बहुत बड़े हिस्से में आग लग गई है और इसीलिए उस जगह को सील कर दिया गया है और उस तरफ अब कोई भी नहीं जा सकता। बार में फंसे लोगों को कुछ समझ नहीं आता कि सरकार झूठ क्यों बोल रही है। तभी वह आदमी जो बाथरूम के अंदर बेहोश पड़ा था वो अचानक सबके सामने आ जाता है। उसकी पूरी बॉडी पूरी तरह से फूल जाती है, साथ ही उसकी आंखें भी डरावनी और अजीब सी हो जाती है और वह वहीं पर गिरकर मर जाता है। लेकिन मरने से पहले वह डू नॉट टच मी कहता है। यह लोग उस मरे हुए आदमी का फोन उठाते हैं और देखते हैं कि यह आदमी तो एक आर्मी ऑफिसर था। इसके फोन में और भी कुछ फोटो होती है जिनमें लोगों ने किसी भी वायरस से बचने वाली पीपी किट पहनी होती है। अब बार के अंदर सभी लोग समझ जाते हैं कि इस पूरे इलाके को क्वारंटीन कर दिया गया है। इसका मतलब यह जो आदमी अभी अभी यहाँ पर मरा है यह इन्फेक्टेड था और इन्फेक्शन की वजह से जान चली गई है और हो सकता है कि शायद अब यहाँ और भी लोग इन्फेक्टेड होंगे। वही नाचो को दिखाया जाता है जो किसी भी तरह से अपने फोन में सिग्नल लाने की कोशिश करता है और जब वह टेबल पर चढ़कर अपनी फोन को ऊपर करता है तो उसके मोबाइल में नेटवर्क आ जाता है। वह यह बात सबको बताता है। तभी नाचो को कहा जाता है कि तुम जल्दी से किसी भी मीडिया वाले को कॉल करके उसे सब कुछ बता दो, लेकिन तभी दूसरा आदमी भी फोन पर बात करने के लिए टेबल पर चढ़ जाता है, जिस वजह से टेबल टूट जाती है। फिर एक आदमी जिसका नाम एड्रेस है नाचो से फोन मांगता है, लेकिन तभी एम्पारो उसे रोक देती है और कहती है कि इस फोन को मत छूना क्योंकि यह फोन उस इन्फेक्टेड आदमी का था और अगर तुमने इस मोबाइल को छू लिया तो तुम भी इंटरेस्टेड हो जाओगे। सर्जियो और एंड्रेस इस बात से सहमत हो जाते हैं। इसका मतलब नाचो और जिस किसी ने भी इस मोबाइल को या उस आदमी को छू लिया है वह सबके सब इन्फेक्टेड है और ऐसा करने वाले इनमें से पांच लोग हैं। एंड्रेस उन्हें अपनी बंदूक से धमकाता है और इनसे कहा जाता है कि उस आदमी की डेड बॉडी को नीचे तहखाना में बने स्टोर में लेकर जाओ। इन सब लोगों को मजबूरन उनकी बात माननी पड़ती है और यह सभी पांचों लोग डेड बॉडी को लेकर नीचे तहखाने में चले जाते हैं। अब ऊपर बस तीन लोग बचे हुए हैं। थोड़ी देर बाद एक ट्रेनी नाम की औरत को वापस सफोकेशन होना शुरू हो जाता है। ट्रेनी सबको तहखाने का दरवाजा खोलने के लिए कहती।
है, लेकिन कोई उसकी बात नहीं सुनता। जैसी ट्रेनी दरवाज़ा खोलने जाती है तो वहां पर रखी हुई कुछ बॉटल्स गिर जाती है, उनका लिक्विड एक साइड बहना शुरू हो जाता है और तभी इनकी नज़र वहां पर बने एक ड्रेनेज पर पड़ती है। इसका मतलब यह लोग वहां से पानी के रास्ते से होते हुए वहां से निकल सकते हैं। फिर इजराइल उस ढक्कन को खोल देता है और वह ड्रेनेज के अंदर से होकर यहाँ से बाहर निकलने का फैसला करता है, इसलिए वह अपने पूरे शरीर पर तेल लगाता है और उसके नीचे नीचे आने की कोशिश करता है, लेकिन ड्रेनेज का छेद ज्यादा बड़ा नहीं होता, इसलिए वह नीचे नहीं जा पाता। और तभी अचानक इन सभी लोगों को गोलियां चलने की आवाज़ आती है। आवाज़ सुनकर सभी लोग घबरा जाते हैं। फिर इन्हें ऊपर बार में धुआं दिखाई देता है, जिसे देखकर ये लोग चाहते हैं कि ऊपर जो तीन लोग थे उन्हें किसी ने मारकर पूरे बार को आग लगा दी है। वहीं दूसरी तरफ इसराइल अभी भी बुरी तरह से ड्रेनेज में फंसा हुआ है। अब वह लोग सबसे पहले इसराइल को ड्रेनेज से बाहर निकालते हैं। कुछ घंटों बाद आग पूरी तरह से बुझ जाती है और वह लोग ऊपर बार में आने का फैसला करते हैं। वह पर बार में आने के बाद वह देखते हैं कि बार पूरी तरह से जलकर राख हो चुका है। नाचो को वहां गन मिल जाती है, जिसे वह चुपचाप उठा लेता है। तभी वो लोग देखते हैं कि कुछ लोग बाहर से इस जगह को पूरी तरह से सील कर रहे होते हैं। बड़ी खामोशी से सब कुछ देखते रहते हैं, क्योंकि अगर किसी को भी भनक लग गई कि अंदर भी पांच लोग जिंदा है तो इन सब को भी मार दिया जाएगा। और तब यहाँ मोबाइल बजना शुरू हो जाता है और यह उसी मोटे आदमी का मोबाइल होता है जिसकी अभी थोड़ी देर पहले इन्फेक्शन के कारण मौत हुई थी। एलिना उसका फोन को उठा लेती है और उसकी व्हाट्सएप चैट पढ़ना शुरू कर देती है, जिसमें एक आदमी इस मोटे आदमी से पूछता है, क्या वैक्सीन लेने के बाद तुम्हारी तबीयत में सुधार है? इस आदमी ने जवाब दिया होता है कि नहीं, मेरी तबीयत बहुत खराब है और मैं किसी बार के वॉशरूम में छुपा हुआ हूँ, तुम मेरे पास आने की कोशिश मत करना। अब एलिना इसकी पुरानी चैट पढ़ती है, जिसमें इस मरे हुए आदमी के लिखा होता है कि अभी चार और बची है। इसी लोग समझ जाते हैं कि इसके पास जो इंजेक्शन है वो ही इस वायरस की वैक्सीन है। ये पढ़कर सब लोग खुश हो जाते हैं कि यह वैक्सीन काम कर सकती है, लेकिन फिर भी उनके मन में एक डाउट आता है कि अगर इस आदमी ने वैक्सीन ली थी तो उसकी मृत्यु कैसे हो गई। अचानक इसके बाद वह फोन बजना शुरू हो जाता है, पर इससे पहले कि वह फोन उठा पाते उसकी बैटरी लो होने के कारण फोन स्विच ऑफ हो जाता है। अब यह किसी न किसी तरह से फोन को चार्ज करने की कोशिश करते हैं। वहीं एलिना कहती है कि इस आदमी ने चैट में कहा था कि इसके पास चार और बची है, तो क्यों ना हम उन चार वैक्सीन को ढूंढे। फिर यह सब नीचे से स्टोर रूम उसकी लाश के पास जाते हैं, लेकिन इनको वहां पर कोई वैक्सीन नहीं मिलती। इसके बाद फिर ये वॉशरूम में जाते हैं, जहां पहले से ही इसराइल वैक्सीन के साथ बैठा होता है। इसराइल किसी एक से अपना बलिदान मांगता है क्योंकि वह सब पांच है और वैक्सीन सिर्फ चार, इसलिए इसराइल सबसे पहले एक इंजेक्शन निकालकर अपने आप को इंजेक्ट कर लेता है। तभी नाचो बंदूक तान देता है, लेकिन इसराइल फिर भी वैक्सीन अपने शरीर में इंजेक्ट कर लेता है, जिसके बाद नाचो और इसराइल के बीच हाथापाई शुरू हो जाती है। इजराइल नाचो ऊपर हावी हो जाता है और उसकी कुछ छीन।
लेता है। इसी हाथापाई के दौरान वैक्सीन इसराइल के हाथ से छूटकर नीचे तहखाने में गिर जाती है। ट्रिनी तहखाने में जाकर वैक्सीन को उठा लेती है, लेकिन तभी गलती से उसके हाथ से वैक्सीन छूट जाती है और नीचे नाली में गिर जाती है। अब यह बेचारी सोच रही होते हैं कि वैक्सीन को नाले में से कैसे निकाला जाए। इन सब में से एलिना सबसे पतली होती है, इसलिए यह लोग से पूछते हैं कि क्या तुम अंदर जाकर उन वैक्सीन को ला सकती हो। एलिना मना कर देती है, लेकिन फिर बाद में वह मान जाती है, जिसके बाद एलिना की बॉडी पर तेल लगाया जाता है और उसे उस छोटे से छेद के अंदर धकेला जाता है और बड़ी ही मशक्कत के बाद नाली में गिर जाती है। एलिना पहले वैक्सीन ढूंढ लेती है और पानी से बाहर आ जाती है। तभी नाचो वैक्सीन को एक तार पर बांधकर ऊपर भेजने को कहता है, लेकिन एलिना साफ साफ मना कर देती है क्योंकि वह जानती है ऊपर तीन लोग हैं और वैक्सीन भी सिर्फ तीन ही बची है। एलिना सबसे कहती है कि अगर तुम्हें वैक्सीन चाहिए तो तुम्हें नीचे आना होगा। फिर उसके बाद यह लोग ड्रेनेज के छेद को बढ़ा करते हैं। तब तक एलिना बाहर का रास्ता ढूंढना शुरू कर देती है। थोड़ी दूर जाने के बाद उसे एक जगह पर रोशनी दिखाई देती है। सबसे वो इंजेक्शन को छुपा देती है। इसके बाद उस सीढ़ियों से ऊपर जाकर देखती है कि वहां पर बहुत सारी पुलिस फोर्स है जो कि बार में मरे उनके तीन साथियों को जला रही होती है। और फिर दिखाया जाता है कि बाकी के चार लोग जो ऊपर स्टोर रूम में थे वह भी अब किसी न किसी तरह से नीचे आ जाते हैं। इसराइल और नाचो के बीच एक बार फिर घमासान युद्ध शुरू हो जाता है और इस बार नाचो उससे बंदूक छीनकर उसे वही गोलियों से भून देता है। अब नाचो के पास गन होती है, इसलिए सब उससे डर रहे होते हैं। तभी नाचो सेतुर को अपने गन पॉइंट पर ले लेता है और एलिना को वैक्सीन देने के लिए कहता है। नाचो कहता हमारे पास तीन वैक्सीन है और इसको मरने के बाद हम तीनों बच सकते हैं। फिर एलिना इन सब को बाहर की ओर ले जाती है जहां उसने वैक्सीन छुपा रखी थी। धीरे धीरे ये लोग आगे बढ़ते रहते हैं। नाचो और एलिना आगे चलते हैं जबकि सेतुर और ट्रिनी इनके पीछे चलते हैं। तभी अचानक ट्रिनी सेतुर को पानी में डूबाकर मारने की कोशिश करती है ताकि सारी दिक्कत ही खत्म हो जाए, लेकिन नाचो ट्रेनी को ऐसा करने से रोक देता है। पर ट्रेनी नाचो से कहती है कि तुम मुझे मार दो ताकि तुम सब वैक्सीन बांट लो और तुम्हारी जान बच जाए। नाचो ट्रेनी पर बंदूक तान देता है, लेकिन वह गोली नहीं चला पाता, जिसके बाद ट्रेनी नाचो से गन लेकर यहाँ से थोड़ी दूर जाकर अपने आप को मार देती है। अब सिर्फ तीन लोग बचे थे और इनके पास इन इंजेक्शन भी तीन थे। सब एक एक इंजेक्शन ले लेते हैं, पर इससे पहले कि ये लोग अपनी बॉडी में इंजेक्शन लगाते यहाँ पर इजराइल आ जाता है जो अभी भी जिंदा है। इजराइल सेतुर को पीछे से हमला करके उसे जान से मार देता है। अब इजराइल को गुस्सा आ जाता है और वह नाचो और एलिना की जान के पीछे पड़ जाता है। तभी नाचो और एलिना को सामने सीढ़ियां दिखाई देती है। वह दोनों की ओर आगे बढ़ते हैं, पर तभी एलिना के पास जो इंजेक्शन होता है वह उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर जाता है। अब क्योंकि इसराइल भी उनके साथ सीढ़ियों पर चल रहा है इसलिए वो नीचे नहीं जा सकते। नाचो जल्दी से अपना इंजेक्शन एलिना को देता है। फिर इजरायल नाचो के पैर पकड़कर उसे नीचे खींच लेता है, जिससे दोनों की नीचे गिरकर मौत हो जाती है। एलिना के पास अब जो वैक्सीन बचा है उसे अपने शरीर में इंजेक्ट कर लेती है और ऊपर ट्रेविस के ढक्कन को खोलकर बाहर निकल जाती है। बाहर निकलते ही उसे बहुत सारे लोग दिखाई देते हैं और सरकार ने आगे के इलाके को पूरी तरह से सील किया हुआ है। तभी एक औरत उसकी बॉडी पर अपनी जैकेट डाल देती है। अलीना को बिल्कुल भी होश नहीं होता और वह चुपचाप उस भीड़ में शामिल हो जाती है और मूवी यही समाप्त हो जाती है। दोस्तों, हमारे चैनल Hollywood screen Hindi को जरूर सब्सक्राइब कर देना।